नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस स्पेशल प्रोग्राम में। स्पेशल प्रोग्राम की शुरुआत चंद्रशेखर सिंह रावण से। भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर सिंह रावण पर देवबंद में हमला कर दिया जाता है। अज्ञात हमलावरों ने ताबड़तोड़ गोलियां चलाई। इस गोलीबारी में अगर मैं बात करूं तो chandrashekharazad ravan बुरी तरीके से घायल हो गए। हालांकि डॉक्टरों द्वारा उनका इलाज लगातार किया जा रहा है। अभी फिलहाल वो खतरे से बाहर है और पुलिस ने पूरा बयान उनका दर्ज कर लिया है। माना जा रहा है कि कुछ अज्ञात हमलावरों को गिरफ्तार किया भी गया है, कुछ गाड़ियां गिरफ्तार गाड़ियों को पकड़ा गया है। ये पता नहीं चल पाया कि किस वजह से chandrashekharazad ravan पर हमला किया गया, लेकिन आज एक स्पेशल प्रोग्राम में एक स्पेशल रिपोर्ट दिखाएंगे कैसे राजनीति के बड़े चेहरे बन गए चंद्रशेखर रावण और देखते ही देखते दलितों के मसीहा बन गए। और चंद्रशेखर रावण को किस तरीके से विदेशों में भी, जी हाँ, विदेशों में भी बड़े नामों की लिस्ट में, यानी कि जो टॉप टेन टॉप ट्वेंटी की जो लिस्ट होती है नेताओं की, उस लिस्ट में भी उनका नाम शामिल किया जाने लगा। कैसे शुरुआत की चंद्रशेखर सिंह रावण ने, देखिए एक रिपोर्ट। यूपी के सहारनपुर में भीम आर्मी के संस्थापक chandrashekharazad उर्फ रावण पर जानलेवा हमला किया गया। कार सवार हमलावरों ने रावण पर फायरिंग की। गोली चंद्रशेखर को छू कर निकल गई। हमले में चंद्रशेखर रावण बाल बाल बच गए। ऐसे में एक बार फिर चंद्रशेखर रावण चर्चाओं में आ गए हैं। chandrashekharazad ravan का जन्म 3 दिसंबर साल 1986 में सहारनपुर स्थित गढ़कौली गांव में हुआ था। उनके पिता गोवर्धन दास सरकारी स्कूल में शिक्षक थे। मां कमलेश देवी गृहिणी। chandrashekharazad 5 भाई बहन हैं। chandrashekharazad ने देहरादून से लॉ की पढ़ाई की है। चंद्रशेखर आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका जाना चाह रहे थे, लेकिन सहारनपुर के एक अस्पताल में पिता के इलाज के दौरान दलितों पर हुए अत्याचार को देखते हुए वह समाज सेवी बन गए। चंद्रशेखर सबसे पहले साल 2017 में चर्चा में आए। चर्चा में आने की वजह जाति संघर्ष थी। हिंसा के आरोप के बाद भीम आर्मी के मुख्य कर्ताधर्ता चंद्रशेखर को गिरफ्तार किया गया। चंद्रशेखर की अगुवाई में 25 युवा भीम आर्मी संभालते हैं। बता दें, भीम आर्मी दलित शब्द के खिलाफ और अंबेडकरवादी सोच वालों का स्वागत करती है। बता दें कि आर्मी की स्थापना दलित एक्टिविस्ट सतीश कुमार, chandrashekharazad, विनय रतन आर्या ने साल 2014 में की थी। अपने दर्शकों को बता दें, chandrashekharazad ravan लगातार दलितों के मुद्दों को उठाते रहे हैं और हाल ही में chandrashekharazad ravan ने कई मुद्दों को उठाने के साथ ही साथ सरकार से कई सवाल भी पूछे थे, जिसके बाद देखने को मिला कि सरकार उनकी आवाज़ को दबाती रही। chandrashekharazad ravan उस वक्त और ज़्यादा चर्चाओं में आ गए जब उन्होंने कुछ ऐसे पोस्टर अपने घर के बाहर लगा दिए थे, जिसके बाद काफ़ी बवाल खड़ा हो गया।
दरअसल बताया जाता है कि chandrashekar azad ravan सीधे तौर पर दलितों पर होते अत्याचार को कभी देखकर बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। आज से कुछ वर्ष पहले गांव के बाहर एक बोर्ड लगाकर वो चर्चा में आए थे। इसमें उन्होंने the Gadkoli welcome to great आ, तरीके का अपमानजनक शब्द लिखा। इसमें विवाद खड़ा हो गया। दलितों की समस्या को लेकर जब वे सड़कों पर उतरे तो उनकी राजनीति पहचान बन गई। तब वे युवा नेता के रूप में तेजी से लोकप्रिय हुए। उनकी चर्चा देश से बाहर भी होने लगी थी। अमेरिका की टाइम मैगजीन ने उन्हें टॉप हंड्रेड इमर्जिंग नेताओं की लिस्ट में जगह दी। चंद्रशेखर आज़ाद उर्फ रावण ने दलितों के उत्पीड़न और सामाजिक भेदभाव के विरोध में दो हज़ार पंद्रह में भीम आर्मी की स्थापना की। इसको भारत एकता मिशन भी कहते हैं। इस संगठन के जरिए उन्होंने दलितों और पिछड़ों के हक में कई आंदोलन किए और आवाज़ उठाई। इस दौरान वे दलित छात्रों के नेता के रूप में मीडिया में खूब सुर्खियां भी बटोर चुके थे। भीम आर्मी का मुख्य कार्यक्षेत्र उनका अपना जिला सहारनपुर ही रहा। शुरू में वह तब चर्चा में आए जब दो हज़ार सोलह में छुटमुलपुर स्थित एएचपी इंटर कॉलेज में कुछ दलित छात्रों की कथित तौर पर पिटाई कर दी गई। इसके विरोध में उन्होंने एक बड़ा आंदोलन शुरू कर दिया। इसके अगले साल पाँच मई दो हज़ार सत्रह को जिले के शब्बीरपुर गांव में राजपूतों और दलितों के बीच हिंसा शुरू हो गई थी। इसमें आगजनी के दौरान कथित तौर पर दलितों के पच्चीस घरों को फूंक दिया गया। हिंसा में एक दलित की मौत भी हो गई थी। इस घटना के विरोध में चंद्रशेखर ने जोरदार आंदोलन किया। मामले में पुलिस ने करीब सैंतीस लोगों को गिरफ्तार किया था और तीन सौ से ज़्यादा लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया था। तब चंद्रशेखर आज़ाद अपनी पार्टी के साथ दिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध कर दर्शन प्रदर्शन करने पहुंच गए थे। सितंबर दो हज़ार बीस में हाथरस में दलित युवती से जघन्य अपराध और हत्या की घटना के कुछ महीनों बाद वे पीड़ित परिवार के घर पहुंच गए। चंद्रशेखर पीड़ितों को सुरक्षा नहीं मुहैया कराए जाने और लगातार मिल रही धमकी को लेकर रात में वहीं रुकने पर अड़ गए थे। उन्होंने प्रशासन को चेतावनी दी थी कि वे तब वहां से नहीं जाएंगे जब तक पीड़ितों को न्याय नहीं मिल जाता। chandrashekar azad ravan लगातार दलितों के मुद्दों को उठाने के साथ-साथ गरीब जनता की आवाज़ भी बनते रहे। हालांकि यूपी विधानसभा चुनाव के वक्त समाजवादी पार्टी के साथ chandrashekar azad ravan नज़दीकियां बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बात उस वक्त नहीं बन पाई। chandrashekar azad ravan ने अब कई टीवी चैनल में दिए इंटरव्यू में साफ कर दिया है कि उनकी पार्टी केवल राजनीति करने के उद्देश्य से नहीं है, वो गरीब जनता की मदद करना चाहते हैं। वो दबे कुचले जो अन्य पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनकी आवाज़ को उठाने का मकसद रहते हैं। हालांकि chandrashekar azad ravan ने देश के हर मुद्दे से जुड़े अब मुद्दों पर अपनी बात रखी है। देश में चाहे दलितों का मुद्दा हो या गरीबों का या आदिवासी का या अर्थव्यवस्था या देश से जुड़े मुद्दे, सभी मुद्दों पर chandrashekar azad ravan ने खुलकर सरकार से सवाल पूछे। यही वजह है कि दलितों के एक बड़े चेहरे chandrashekar azad ravan माने जाते हैं। ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को दिखाया। हालांकि अपने दर्शकों को ये भी बता दें, चंद्रशेखर सिंह रावण जो कि अभी फिलहाल खतरे से बाहर है, लेकिन उन्होंने अपने समर्थकों से कहा है कि नारेबाजी ना करें, प्रदर्शन ना करें, माहौल शांतिपूर्ण बने रहे। अब आने वाले वक्त में देखना यही होगा कि चंद्रशेखर रावण पर जो हमला किया गया है वो किन वजहों से किया गया। हालांकि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अलर्ट पर है और कहा कि दोषियों को छोड़ा नहीं जाएगा। आज के लिए तही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले इजाजत दीजिए, नमस्कार।